दोस्तों नमस्कार। दोस्तों इस वीडियो में हम एक काल्पनिक प्रॉब्लम को डिस्कस कर रहे हैं। सपोज ऐसा हो कि बैंकिंग में या आपके कहीं भी हर रोज़ शाम को जो बैलेंस बचता है वो रुपए अलग हैं और पैसे अलग हैं। जैसे आप स्क्रीन पे देख लीजिए, एक एक दो हज़ार बीस को शाम को क्लोजिंग में पाँच रुपये बचे और पैसे सेवेंटी फाइव पैसे। फिर अगले दिन इसी प्रकार से दो रुपये बत्तीस पैसे। अब पूरा महीना होने के बाद ये इस प्रकार से बचे। अब ये एक ही सेल में होते तो टोटल करना बहुत आसान है, लेकिन अलग-अलग सेल में इनको लिखा गया है। इस सिचुएशन को आप कंसिडर करिए ताकि आप समझ सकें किस प्रकार इसके लिए फॉर्मूला बनाया जा सके। तो सारे पैसे हम जमा करेंगे, सम फंक्शन लगाएंगे, सी टू से लेकर के सी थर्टी वन तक करेंगे और हमारे टोटल आ गया एक हज़ार एक सौ चालीस पैसे हैं, ये रुपए नहीं है, और रुपए बन गए हैं तीन सौ तिरपन रुपये। और इसके लिए भी सम लगाया, आप जानते हैं जमा करने के लिए सम यूज़ करते हैं हम, प्रकार से ये सम हो गया। इन पैसों को इन रुपयों के साथ ऐड करना है, तो आप सीधे जमा करेंगे तो ये ग्यारह सौ चालीस से ऐड कर जाएगा। तो इसके लिए क्या करना है, ये वाले भी रहें, इनको रुपए और पैसों को मैंने यहाँ लिख लिया है, ये रुपए हैं, ये पैसे हैं जो नीचे आपको दिख रहे थे। अब इन दोनों को टोटल किया फॉर्मूला बनाकर तो इस प्रकार से बन गया तीन सौ सत्तर रुपये चालीस पैसे। तो दोस्तों इसको किस प्रकार किया गया, इसके लिए सबसे पहले क्या किया गया, रुपयों को पैसे में बदला गया, फिर सभी पैसों को जमा किया गया, फिर सभी पैसों को वापस रुपए में बदले। इस प्रकार से, जैसे मान लीजिए हमारे पास टोटल जो 359 हमारे पास रुपए हैं, सबसे पहले इनको 359 को आप पैसे में बदलेंगे तो ये बनते हैं इतने पैसे। इनमें आपने क्या करना है, जो आगे के आपके पैसे थे 1140 उनको ऐड कर दीजिए, इसमें प्लस कर देंगे हम पैसे 1140, तो टोटल जो है वो हमारे पास आ जाएंगे पैसे होके equal to this plus this पैंतीस हज़ार चालीस। अब इनको आपने वापस किस में बदलना है, रुपए में बदलना है, तो तीन सौ सत्तर रुपये चालीस पैसे।
देखिए, रुपयों को पैसे में बदलने के लिए सिंपल सा फॉर्मूला है। जो रुपए हैं उनको सौ से आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो पैसे में कन्वर्ट हो जाते हैं। यानी एक रुपया है उसको अगर आप सौ से गुणा करेंगे तो सौ पैसे बन गए, दो हैं तो गुणा करेंगे दो सौ पैसे बन गए। इससे इसी तरह तीन सौ उनासठ को सौ से गुणा किया तो वो बन गए हमारे पास पैंतीस हज़ार नौ सौ पैसे। ग्यारह सौ चालीस पैसे हमारे पास सीधे थे, टोटल में पैसे जो अलग से थे वो टोटल होके आए थे। और फिर क्या किया हमने, इन दोनों को प्लस किया और ये बन के आए सैंतीस हज़ार चालीस पैसे। ये सारे पैसे ही हैं, कुल पैसे हैं, इनको हम लिख लेते हैं। अब इसके बाद जो टोटल फिर क्या किया गया, पैसों को रुपए में बदला गया। तो पैसे को रुपए में बदलने के लिए उनको सौ से डिवाइड कर देंगे तो फिर वो सौ से डिवाइड करने पर वो फिर से रुपए बन जाते हैं। इस प्रकार से सिंपल फॉर्मूला है, लेकिन इसको अलग-अलग किया गया तो आसान था। सिर्फ आपने मल्टीप्लाई किया, फिर आपने प्लस किया, फिर उसके बाद आपने डिवाइड किया। इस तरह तो सिंपल है, लेकिन एक ही सेल में इसको किस प्रकार करेंगे? यहाँ पर एक ही सेल में करने के लिए फॉर्मूला इस प्रकार से रहेगा कि सबसे पहले जो तीन सौ उनासठ थे उनको सौ से मल्टीप्लाई किया, इसको ब्रैकेट में रखा गया। ब्रैकेट में नहीं रखेंगे तो ये मल्टीप्लाई या डिवाइड या प्लस आगे पीछे हो सकता है तो गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए इसको इनर ब्रैकेट में रखा। फिर इसके साथ पैसे जो जी टू में हैं उनको प्लस किया गया, फिर इनको ब्रैकेट में रखा गया कि ये सारे पैसे एक बन जाएं। पैसे बनने के बाद इसको डिवाइड किया हंड्रेड से। बहुत सिंपल है, कहीं भी आप रुपए और पैसे आपके अलग-अलग सेल्स में हैं तो उनको इस प्रकार से आप जमा करके और डिवाइड करके उनको रुपए में बदल सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो please like, subscribe and share the channel.